दोस्तों नमस्कार, मैं हूं देवेश। दोस्तों आज हिंदू नववर्ष है। शायद आपको जानकारी हो कि जो विक्रम संवत है वो ऐसा नहीं कि भैया जी कोई सिर्फ कैलेंडर ही बदला है। नहीं नहीं भैया जी, महाराज धीराज सम्राट विक्रमादित्य ने शकों को हराया था भैया जी, और उसी विजय के उपलक्ष्य में ये विक्रम संवत आज परिवर्तित होता है भैया जी। तो शक कहाँ से आए थे बताओ आप? ये ईरान और अफगानिस्तान के वासी थे और शकों को भारत पर हमला करने के लिए भारतीयों ने ही बुलाया था भाई साहब। वो तो विक्रमादित्य महाराज थे, उन्होंने हराया, भगाया देश से भाई साहब, और फिर से हिंदू स्वराज्य की स्थापना करी पूरे के पूरे हमारे सब कॉन्टिनेंट में, हिमालय से लेके समुद्र पर्यंत तक पूरी भूमि पर हिंदू साम्राज्य स्थापित किया था सम्राट विक्रमादित्य ने। तो उनकी जो वीर गाथा है उसी का प्रतीक है ये विक्रम संवत। इसलिए इसलिए आज हमने केवल अपना पंचांग नहीं बदलना है भाई साहब, आज हमने अपना इतिहास भी याद करना है कि किस भैया किस गौरवशाली परंपरा का प्रतिनिधित्व करते हैं हम आज के जमाने में। इसी बीच भैया जी हम आपके लिए रोजाना सुबह और शाम छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं। इसलिए अब तो हमने अपने चैनल का नाम भी बदलकर मजेदार एनालिसिस कर लिया है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में आज हम चर्चा करेंगे भाई साहब की फ्रांस ने हमें कौन सी राह दिखाई है social media से जुड़ी हुई। साथ में भैया जी कश्मीर में जो Sharda Peeth है जिसे सदियों पहले नष्ट कर दिया गया, बर्बाद कर दिया गया, उसी को पुनर्जीवित कर रही है मोदी सरकार, वो भी कब? जब आज नवरात्रि का पहला दिन है। साथ में भाई साहब यूके से भैया जी इन्होंने तो धोखा दिया है भारत को, तो हमें भी भैया जी टेढ़ी उंगली से घी निकालना आता है। साथ में भैया पश्चिमी देश तो भैया जी बोरा गए हैं, अनाप शनाप कदम ले रहे हैं यूक्रेन के युद्ध में। Putin साहब इनको भैया ढंग से पीटेंगे। ऐसे कर्म भैया जी अक्षम में है भाई साहब। लेकिन भैया जी Putin साहब भी भैया जी पता नहीं क्या कर रहे हैं आजकल। वो कह रहे हैं साहब हम तो yuan का इस्तेमाल करेंगे, तो भैया जी रुपए का इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे हो आप? ये पसंद, ये बात भैया जी पसंद नहीं आई आपकी। साथ में भैया जी दुनिया 5G पे अटकी है, हम 6G पर पहुंच गए हैं। हर घटनाक्रम ये जो है वो आपसे जुड़ा हुआ है, पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। अब दोस्तों लोग कहते हैं कि राहुल गांधी बेवकूफ है, हम कहते हैं नहीं भैया इनका पूरा खानदान बेवकूफ है। बोले का है? बोले आप देखिए जब जो है कश्मीर के ऊपर उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान ने अटैक किया कबायलियों का, तब जो है हम उनको खदेड़ रहे थे। नेहरू को जो है यूएन में जाना था, हमने कहा तुम चले जाओ कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कम से कम भैया Sharda Peeth तो अपने कब्जे में ले लेते।
आप भैया जी मैप देखो, स्वयं देखो मैप भैया जी, इसको बड़ी ही आसानी से एक दो दिन में अंदर लिया जा सकता था। लेकिन भैया जी इस शारदा पीठ का, इससे जुड़ी हुई जो हमारी भावनाएं हैं, जो इतिहास है, उसकी कद्र नहीं की गई। और जो लोग हमें बड़ा मानवाधिकार, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का ज्ञान देते हैं, उनसे हम कहते हैं कि भैया जी जरा कल्पना कीजिए इस शारदा पीठ का ये जो हस्त्र है वो कैसे हुआ, किसने किया। और ऐसा नहीं है कि बिल्डिंग थी, आए और तोड़ के चले गए, नहीं भैया जी, इसके पुजारी भी होंगे, भक्त भी होंगे, उन पर कौन कौन से जुल्म कितनी बुरी तरह से ढाए गए हुए होंगे, इसकी भैया जी कल्पना कर लीजिए। इसके लिए कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जरूरत नहीं है। एनीवेज, जो बुरा हुआ सो बुरा हुआ, अब अच्छा किया जा रहा है। वो क्या कर रहे हैं भैया जी, ये जो शारदा पीठ है ये तो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, लेकिन इसी का जो रास्ता है वो गुजरता है Kupwara के तीतवाल एरिया से। तो वहां पर बना दिया गया है एक मंदिर जिसमें शारदा देवी को प्रतिस्थापित किया गया है, भैया उनकी प्रतिष्ठा हो गई है। तो मां सरस्वती देवी जिनका वास्तव में आधिपत्य है कश्मीर के ऊपर, उनकी संस्कृति फिर से लौट रही है कश्मीर के ऊपर। सिर्फ क्यों, क्यों, क्यों? मोदी जी के कारण। इसलिए भैया जी कहा जाता है कि भगवान को जो शक्ति होती है वो भक्तों की होती है, भगवान भक्तों के ऊपर निर्भर रहते हैं। इसलिए हमने मोदी जी का साथ नहीं छोड़ना है, और हमने अगर साथ दिया तो याद रखिए दोस्तों, आप जो है शारदा कॉरिडोर की बात छोड़ दीजिए, वो तो हो ही जाएगा, उसकी तो व्यवस्था चल रही है। रास्ते पर देख लो, अपन ने जो है ये पीठ बना दिया, रास्ता भी खुल जाएगा। और पाकिस्तान एक दिन ऐसा आएगा कि भैया जी स्वयं शारदा पीठ को भारत के हवाले करेगा, नहीं तो लेना तो हमें आता है, अपनी व्यवस्था पक्की है, आज नहीं तो कल ये भारत में आना है और पक्का है भाई साहब। इसी बीच दोस्तों समय समय पर जाने अनजाने हम सभी अपने बच्चों के फोटो social media में डाल देते हैं, वो गलती हो जाती है या कभी एक दो फोटो शेयर करते हैं, वो चलता है। लेकिन ये बात हमारे ध्यान में है कि कई लोग जानबूझकर बार बार अपने बच्चों के फोटो social media में डालते हैं, उससे प्रसिद्धि प्राप्त करते हैं, कंट्रोवर्सी क्रिएट करते हैं। आप सभी अखबार पढ़ते हो, आपको सब पता है। तो फ्रांस ने रास्ता दिखाया है कि जो माता पिता अपने बच्चों के जबरदस्त फोटो डालते हैं, भैया जी फालतू में डालते रहते हैं और किसी मोटिव से डालते हैं, वो कोई प्रसिद्धि पाना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, तो उनको भैया जी जेल हो जाएगी। क्योंकि वास्तव में ये जो बच्चों के फोटो आप social media पर डालते हैं, ऐतिहासिक रूप से पाया गया है कि इन फोटोज का बेजान दुरुपयोग होता है भाई साहब, बेजान दुरुपयोग हो रहा है, हम बता नहीं सकते, आप हमसे ज्यादा समझदार हैं। पॉइंट सिर्फ यह है कि भैया जी ये जो कानून यूनानिमसली सर्वसम्मति से फ्रांस में बनाया गया है, या इसे भारत में नहीं बनाया जाना चाहिए? आपका क्या विचार है? इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। जहां तक दोस्तों हमारा व्यक्तिगत मत है, भैया जी नेक काम में देरी नहीं करना चाहिए। हमारे यहाँ भी ये समस्या विकराल हो चुकी है ऑलरेडी, जल्दी से जल्दी इस पर काबू पाया जाना चाहिए। बच्चों के फोटो के साथ फालतू में खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों आपको ध्यान है यूके में भारतीय उच्चायोग के साथ क्या हुआ, यूएसए में कैसे हुआ। तो भैया जी पहले नंबर लगा है यूके का। इनके भाई साहब सबको पता था कि भैया जी विरोध प्रदर्शन होने वाला है, फिर भी भैया जी इनकी जो security वो नदारत हो गई भैया जी। तो अब क्या करेंगे हम, शांति से बैठेंगे क्या भैया? सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगा तो टेढ़ी करना आता है, भारत ने टेढ़ी उंगली कर दी है। इनका जो भारत में उच्चायोग है उसके सामने से बैरिकेड हटा दिए हैं। हमने भी भैया जी security कम करना चालू कर दिया है। भैया जी दिमाग अगर है, होशियार को इशारा काफी होता है। यदि आप नहीं सुधरे तो भैया जी हम आपको सीधा कर देंगे। पॉइंट ये है कि भैया जी अगर आप अपने देश में हमारे उच्चायोग की सेफ्टी की व्यवस्था नहीं कर सकते तो भैया हमने कोई फ्री फोकट में ठेका ले रखा है आपको सुरक्षा देने का, नहीं चलेगा भैया जी ये सब काम। एक तरफा एक हाथ से ताली ना तो कभी बजेगी ना बजाने का हमारा कोई प्रयास है। मोदी सरकार ने जो किया है बहुत अच्छा काम किया है। ये गोरे लोग हैं, काले दिमाग वाले हैं, इनके दिमाग ठिकाने ऐसे ही एक्शन से आएंगे भाई साहब। इसी बीच भैया पश्चिमी देश, भैया जी तुम कितने गिरोगे युद्ध में, मतलब इससे ज्यादा भी गिरना बाकी था तुम्हें। मतलब आप देखिए खुद ये कह रहे हैं, मतलब प्रोपेगेंडा नहीं है ये, खुद ब्रिटेन ने कहा है कि हम चैलेंजर टू टैंक दे रहे हैं और उसमें जो गोलियां होंगी उनकी टिप पर डिप्लीटेड यूरेनियम लगा होगा। ये क्या होता है भैया जी, वो जो यूरेनियम बनता है जिसका इस्तेमाल ईंधन के रूप में किया जाता है परमाणु संयंत्र में, हथियारों में, उसको बनाने की प्रोसेस में जो बाई प्रोडक्ट निकलता है, जो फालतू प्रोडक्ट बचता है, उसको बोलते हैं डिप्लीटेड यूरेनियम। वो रहता फालतू है, टॉप ग्रेड यूरेनियम के सामने वो होता कमजोर ही है, लेकिन फिर भी बहुत ताकतवर होता है। इतना ताकतवर होता है कि अगर वो लोहे से टकरा जाए तो लोहे में छेद कर देता है, फिर उसमें भैया वेपर्स वगैरह निकलती हैं, बहुत हानिकारक होता है। कुल मिला के इनको भी पता है कि वो बुलेट्स इस्तेमाल तो करनी नहीं है, लेकिन रूसियों को डराना है, इसलिए भैया जी कह रहे हैं कि हम वो सब बुलेट्स का इस्तेमाल करेंगे, तुम्हारे सारे टैंकों में छेद कर देंगे ताकि रूस डर जाए। हम कह रहे हैं रूस डरेगा नहीं भैया जी, आप इस प्रकार के कामों से रूस को खुली छूट दे रहे हो ताकि वो भी न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल युद्ध में आपके खिलाफ कर सके। भाई साहब आप युद्ध लड़ रहे हो तो एक लिमिट रहना चाहिए। इस तरीके से आप अनाप शनाप हथियारों का इस्तेमाल करोगे तो ये लड़ाई जो है बद से बदतर होती चली जाएगी, ऑलरेडी हो चुकी है। किस मुकाम तक पहुंचोगे आप, ये आप ही तय करो। इसी बीच भैया Putin साहब, पता नहीं भाई साहब आजकल क्या चल रहा है इनके दिमाग में।
मतलब भाई साहब ये कह रहे हैं कि साहब हम तो डॉलर की जगह युआन का ही इस्तेमाल करेंगे, युआन का ही प्रचार करेंगे, ग्लोबल ट्रेड सिर्फ युआन में होगा। हमने कहा ठीक है भैया युआन में कर लो, लेकिन रुपये का क्या? रुपये के लिए आप बहाने ढूंढते रहते हो, ऐसे कैसे भैया जी? रुपए के लिए क्या कहते हैं साहब, हमें जो है इसलिए नहीं करना है कि भारत से हम जो है खरीदते कम है, भारत में हमारा पैसा फंस जाएगा, इसलिए हम रुपए में ट्रेड नहीं करेंगे। तो भैया युआन में ऐसी कौन सी चॉकलेट लटकी है जो आप युआन से भैया जी प्यार मोहब्बत कर रहे हो? चीन ने आपके लिए कौन सी कुर्बानी दी जिसके लिए आप उस पर इतने मेहरबान हो रहे हो? आपने पाकिस्तान की मदद करके भी देख लिया, वो भैया यूक्रेन में टैंक भेज रहे हैं। आपको दोस्त दुश्मन का फर्क नहीं समझ में आ रहा है। दिक्कत हमें इस बात से है, आप युद्ध में हारोगे बारोगे वो बात अलग है, युआन ग्लोबल करेंसी बन जाए वो छोटी बात है। बड़ी समस्या ये है कि आप भारतीय दोस्ती की कद्र नहीं कर रहे हो। दोस्तों आप में से कुछ लोगों को बुरा लग सकती है ये बात, लेकिन सच है भैया आपके सामने है, देख लीजिए। इसी बीच भैया जी दुनिया अभी 5G पे अटकी हुई है और हम भैया जी 6G पर पहुंच गए हैं। 5G का तो भैया जी दुनिया में सबसे फास्टेस्ट रोल आउट किया है, सबसे तेज गति से रोल आउट हो रहा है भारत में 5G। और अब 6G के लिए टेस्ट बेड भी आ गया है भैया जी। उस टेस्ट बेड में क्या होगा, जो साइंटिस्ट हैं, जो प्रोफेसर्स वगैरह हैं, कंपनियां हैं, वो टेस्टिंग करेंगी, नए नए सॉल्यूशन, नई नई टेक्नोलॉजी डेवलप करेंगे। तो भैया जी यही है लीडरशिप। लीडरशिप विश्वगुरु बनने के लिए कोई हमारे सर पे सींग उगना जरूरी नहीं है। अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी के मामले में हम सबसे आगे निकल रहे हैं, दुनिया को रास्ता दिखा रहे हैं, वही हमें बना रहा है विश्वगुरु। आज हम पश्चिमी देशों का पिछवाड़ा नहीं देखते, हम उनके पिछलग्गू नहीं बन रहे हैं, आज हम उनका नेतृत्व कर रहे हैं 6G की फील्ड में, आपके सामने है दोस्तों। अब दोस्तों यदि आप शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं तो ध्यान दीजिए, यहाँ पैसा कमाना किस्मत का खेल नहीं है, काबिलियत का खेल है। वहां पर ऑलरेडी बड़ी-बड़ी शार्क बैठी हुई हैं आपको शिकार बनाने के लिए। तो आपको यदि पैसा कमाना है तो आपको शिकारी को, शार्क मछलियों को शिकार बनाना पड़ेगा, काबिलियत हासिल करना पड़ेगी और उसी में मदद करेगा आपका आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स। साथ में भाई साहब लोगों का ये आमतौर पर मत रहता है कि यदि शेयर्स के दाम चढ़ेंगे तो पैसा बनेगा, बात सही है, लेकिन साथ में अगर मार्केट गिरे तो भी पैसा बनता है, वहीं का वहीं मार्केट रहे तो भी पैसा बनता है। कैसे बनेगा? उसका तरीका है आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी, जो हमने पढ़ाई है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। जिस कोर्स में आपकी श्रद्धा है उसे ज्वाइन करने के लिए लिंक मिल जाएगी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, उस पर क्लिक करके व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां पर आप सभी कोर्सेज के बारे में जानकारी प्राप्त करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। एक बार फिर वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।